पढ़ाई तो वो हमारे साथ नौवीं तक का हमको ध्यान है कि नौवीं तक वो हमारे साथ में पढ़ते रहे। हम मैं ग्यारहवीं में था, वो नौवीं में थे।
हम्म। हम्म।
तो उनके दादाजी ज़रूर जानते थे ये सब विद्या वगैरह तो उन्हीं का आशीर्वाद है। यहाँ पे शादी हुई है तो सबसे ज़्यादा दलितों की हुई है सम्मेलन में।
उन्हीं का। हम्म।
किसी ब्राह्म सिर्फ़ ब्राह्मण एक था, बाकी सब दलित थे।
अच्छा। हम्म।
और दलितों की दुकानें वहाँ खुली हुई हैं, रोज़गार भी प्राप्त कर रहे हैं।
खुली हुई। हम्म।
तो दलितों के <clears throat> बीच में भी बहुत फ़ेमस हैं, बहुत मानते हैं उनको।
हम्म। बातचीत हुई थी मैं तिवारी जी आपको बता दूं एक अवस्थी जी वहाँ दुकान खोले हैं वो उतनी पढ़ाई नहीं किए हैं उन्हें उनने बोल दिया बोल दिए कि हर जनों के यहाँ खाना नहीं खाना चाहिए तो ये तो अब ये चीज़ें तो हाँ हम्म।
नहीं, पहचानता हूँ पहचानता हूँ। नहीं, गलत बात है, गलत बात है। वो भी एक हिंदू हैं, वो भी हमारे हम लोगों के बीच में बैठते हैं। हम लोग जब स्कूल में साथ में पढ़ते थे तो साथ में बगल में बैठकर खाना खाते थे।
खाते कितनी कितनी अच्छी बात कही है तिवारी जी ने जो कि Janta ka raj में बहुत बहुत स्वागत है।
हम लोग भेदभाव नहीं करते हैं।
मेरा नाम अवधेश है। आज हम Bageshvar dham में आए हुए हैं। शनिवार है और आज हमको ऐसे शख्स मिले हैं, ऐसे इंसान मिले हैं जो Dhirendra Krishna Shastri जी के साथ, जो इनका इतना बड़ा नाम है, Bageshvar dham के पीठाधीश हैं, उनके साथ पढ़ाई करते रहे हैं। उनसे दो क्लास आगे थे और गंज में उन्होंने पढ़ाई की है। तो उन्होंने बताया कि महाराज जी का स्वभाव कैसा था, कैसे वो पढ़ाई में थे और अब क्या चीज़ें हैं, वो सब सारी जानकारी देंगे। क्या नाम है आपका?
भूपेंद्र तिवारी,
भूपेंद्र तिवारी जी। तो महाराज जी आपसे कितने क्लास पीछे थे?
दो क्लास नीचे।
दो क्लास पीछे थे। आप कौन सी क्लास में थे?
हम मैं था वहाँ उस टाइम ग्यारहवीं में,
ग्यारहवीं में थे। महाराज नौवीं में थे।
मैं नौवीं में थी।
तो कैसे महाराज पढ़ाई में थे? आपसे तो आप उनसे सीनियर रहे हैं, बातचीत होती थी महाराज से?
बातचीत हुई, पहचानते थे।
हम्म हम्म
खाली वो भी बढ़िया अपने जैसे एक ब्राह्मण रहता है उसी वेशभूषा में वो आते थे, यूनिफॉर्म में आते थे, लेकिन चंदन वंदन लगा कर आते थे।
हम्म।
तब सभी लोग उनसे पंडित जी पंडित जी बोलते थे।
अच्छा, पढ़ाई के समय ही उनके अंदर ये सब चीज़ें धार्मिक तभी से थे, बचपन से थे।
बचपन से है, बचपन से है। बताते थे कि हमारी बचपन से आदत है, हमारे हमारा यही वेशभूषा रहता है।
हम्म
जब जब भी वो आते थे, गंज में भी आते थे, उसके बाद भी पढ़ाई करने के बाद भी तो वो भी उसी वेशभूषा में आते थे।
हम्म। उसी वेशभूषा में आते।
जी।
अब बात करते हैं महाराज जी के बचपन के बारे में, जो आपने बताया उस समय गरीबी कैसी। महाराज जी हर वीडियो में बता दें कि हमने इतनी गरीबी देखी है, इतना समय रहा है, तो आज भी कुछ मतलब महाराज गांव में कैसे हैं, क्या चीज़ें हैं?
हाँ। गरीबी थी उस टाइम पे, बहुत ज़्यादा गरीबी थी इनके पास।
हम्म
हो सक बताते थे कि आए मतलब कि खाने तक के लिए लाले थे, उनके पास में कुछ नहीं था, ज़्यादा खेती नहीं थी, पिताजी उनके कुछ करते नहीं थे।
हम्म हम्म
तो ये महाराज जी कथा वगैरह करते थे आसपास के गांव में, तो उसी से गुजारा होता था।
हम्म। तिवारी जी आपने बताया इतने आपसे उनसे क्लास में आगे थे, कभी जो स्कूलों में टिफ़िन बांट के खा लेते तो ऐसा कभी समय रहा कि महाराज जी ने कभी खाना आना साथ में खाया हो, खेले हों?
नहीं तो हम लोग क्या है उस टाइम पे खा खेले तो हैं, बातचीत होती थी, चलते फिरते थे, लेकिन कभी भी हम लोग क्या खाना है एक्चुअली हम घर घर से लेकर जाते नहीं थे।
हाँ, साथ में। हाँ हाँ। अच्छा।
सब बाहर दुकानों पे खाते थे या महाराज जी लाते होंगे तो वो उतना हमने गौर नहीं किया है, बस।
हाँ। हम्म हम्म। कैसे महाराज जी, आप जब पढ़ाई नौवीं में बताए, आप वो नौवीं में थे, आप ग्यारहवीं में, महाराज जी ने इतना चमत्कार, इतनी शक्तियाँ जो बता रहे हैं, सब लोग देख रहे हैं उनका चमत्कार, कैसे आई हैं, क्या पढ़ाई किए हैं, क्या चमत्कार है वो?
पढ़ाई तो वो हमारे साथ नौवीं तक का हमको ध्यान है कि नौवीं तक वो हमारे साथ में पढ़ते रहे। हम मैं ग्यारहवीं में था, वो नौवीं में थे।
हम्म। हम्म।
तो उनके दादाजी ज़रूर जानते थे ये सब विद्या वगैरह तो उन्हीं का आशीर्वाद है।
उन्हीं का आशीर्वाद है, जो बार बार वो वहाँ मंच से कहते भी हैं संन्यासी बाबा जिन्हें बोलते हैं उन्हीं का।
हम्म हम्म हम्म। हाँ उन्हीं का आशीर्वाद है।
तो उस समय जैसे दरबार लगाते थे संन्यासी बाबा, तो उनका चमत्कार क्या कम था धीरेन्द्र कृष्ण जी से, क्या वो कैसे थे?
उनका चमत्कार कम नहीं था।
हाँ।
उस टाइम पे इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, न इतना कुछ प्रचार प्रसार नहीं था।
हाँ, आज मोबाइल का ज़माना है, टीवी का।
आसपास के गाँव के लोग हाँ आसपास के गाँव के लोग आते थे, किसी की मवेशी वगैरह गुम हो गई या किसी की चोरी हो गई है या कोई किसी को कुछ समस्या है, परेशानी है तो वो लोग उसका निराकरण करती कर देती थी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
बाकी अब आज के समय में टेक्नोलॉजी ज़्यादा है तो इस वजह से अब वो जानते हैं।
हम्म। हम्म। तो मुझे एक चीज़ बताइए तिवारी जी कि महाराज जी जो अक्सर अपने वो से भाषण से कहते हैं हिंदू राष्ट्र की मांग करते हैं, तो आप उस नज़र को किस नज़र से देखते हैं? हिंदू राष्ट्र है क्या होना चाहिए?
हिंदू राष्ट्र तो पहले से ही था, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में देश ये हिंदुओं का ही बना था।
अच्छा। हम्म। हम्म।
खाली इसको सिर्फ़ घोषणा करने की ज़रूरत है, बाकी सब बना बनाया है।
हम्म, बना बनाया है।
हाँ <clears throat> जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो देश अलग हुआ था पाकिस्तान तो उसमें कुछ लोगों ने पाकिस्तान को चुना था।
हम्म। हम्म।
और जिन लोगों को हिंदुओं <clears throat> Hindustan चाहिए था, वो हिंदुओं ने हिंदुस्तान को चुना था।
हम्म।
तो ये वैसे ही हिंदुओं का देश है तो इसको हिंदू राष्ट्र होने में कोई दिक्कत नहीं है और सरकार को सिर्फ़ घोषणा ही करना ही है।
तिवारी जी बात कर लेते हैं, आपने हिंदू राष्ट्र की बात की है, जो Bageshvar dham में उस बीच में सबसे ज़्यादा एक बड़ा कांड आया था कल, जो मैं छतरपुर में था और जो आज़ाद समाज पार्टी के अध्यक्ष हैं चंद्रशेखर आज़ाद, रावण भी उन्हें कहते हैं, तो वो आए थे और उसी कांड के बारे में कल उन्होंने बोला है कि जो यहाँ पर गंज में हुआ था, और भाई उनके शालिग्राम नाम है शायद, उनके भाई का नाम आता है उस कांड में, एक अहिरवार पार परिवार को धमकाए थे।
हम्म।
तो ये चीज़ें महाराज के कैसे, मतलब इतना बवाल कैसे हो गया उस कांड में? और
देखो <clears throat> जो बवाल हुआ है उसका महाराज जी उसका समर्थन नहीं करते, उनके भाई ने जो किया है ना इसका समर्थन हम लोग करते हैं, वे बहुत गलत है।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अब उसकी जानकारी हमको मिली थी कि उस टाइम पे शादी हो रही थी उनके अहिरवार समाज के यहाँ पर, तो <clears throat> Saligram जी ने रोका था कि आप ये गाना बजाना मत करिए, राई वगैरह हो रही थी, कोई और गाना बजाइए, क्योंकि उस टाइम पे बाहर से देश विदेश से लोग आ रहे थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो उन्होंने रोका था कि देखो बाहर से लोग आते हैं, वो उस टाइम पे शराब वगैरह पिए हुए थे, वो अहिरवार समाज के लोग बारात में, तो उन्होंने रोका था।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
फिर बात बात पे आगे बढ़ गई बात तो फिर गाली गलौच होने लगी है।
अब सनातन की महाराज आप तिवारी जी हैं, सनातन की बात करते हैं। सनातन हिंदू धर्म भी दो भागों में बटा हुआ नजर आता है। किस तरह मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आपने सुना होगा शंकराचार्य जी ने कहा कि महाराज अगर इतने बड़े चमत्कारी हैं तो वहाँ जो ज़मीन धंस रही है उसको रोक दें, एक ये मुद्दा हो गया। दूसरी बात, अभी कोई श्याम मानव जी हैं, उन्होंने बीच में उन्हें चैलेंज कर दिया कि महाराज आएँ और मेरे दस क्वेश्चनों का जवाब दे दें तो मैं उन्हें इतना दस एक करोड़ रुपए दूंगा। तो ये क्या हाईलाइट होने के लिए है कि किस तरह के महाराज के ऊपर आरोप लगाते हैं?
देखो ये आरोप बिल्कुल गलत है।
हम्म।
वो भगवान नहीं है <clears throat> कि उन्होंने साफ कहा है कि हम भगवान नहीं हैं, हम एक इंसान हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार की बातें लगाना उचित नहीं है।
हम्म।
ऐसे और भी लोग हैं कि जो इस प्रकार के चमत्कार लोग करते हैं, लेकिन उनको ऊपर ऐसे आरोप लगाना गलत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो
तो क्या तिवारी जी वो बालाजी की ही उनके पास सिद्धि है या फिर कोई उनके पास ऐसी विद्या है जिससे पर्चा लिख देते हैं? पर्चे का जो सबको देखो, राम कथा तो सब लोग कर रहे हैं, बहुत लोग कर रहे हैं, लेकिन महाराज जी के पास सबसे हटके है कि वो पर, जो दो दिन का दिव्य दरबार लगाते हैं और पर्चे में बाकायदा सब कुछ लिख देते हैं जो समस्याएं और लोगों की पूरी भी हो रही हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो उस चीज़ में क्या महाराज के पास इतनी शक्तियाँ कैसे?
वो <clears throat> सन्यासी बाबा का आशीर्वाद और बागेश्वर बालाजी धाम का आशीर्वाद दोनों लोगों का है।
आशीर्वाद दोनों लोगों को।
आ, हाँ दोनों लोगों का है, जो उनके दादाजी के ऊपर भी था, उनके ऊपर भी था।
चूँकि आप पढ़ाई करते रहे हैं, आपके तो पहचान बिल्कुल साथ ही रहे हैं। अब जब इतने फेमस हो गए हैं, मुंबई लंदन सब कहीं जा रहे हैं महाराज, लगातार मीडिया में रहते हैं, पहले के स्वभाव में और अब के स्वभाव में महाराज के कितना अंतर है?
नहीं, स्वभाव में कोई परिवर्तन नहीं है।
हम्म।
आज भी अगर वो मिल जाते हैं तो बाकायदा बुलाते हैं, बैठते हैं, लेकिन अब हमको भी टाइम नहीं मिलता है जाने का, लेकिन वो भूले नहीं हैं।
अच्छा। हम्म।
अभी हमारे पास अभी छः सात महीना बरसात में की टाइम पे वो गंज में आए थे, तब हम लोग उनके पास में गए थे, उन्होंने बातचीत की थी और नाम भी जानते हैं, पहचानते हैं।
यहाँ दलितों का कैसा क्या है? दलित अभी भी इनको बराबर सम्मान मिल रहा है क्या? उस कांड के बाद जो सालिकराम जी का कांड था उसके बाद दलित कम आना शुरू हुए हैं या दलित लगातार आ रहे हैं, सबको समान भाव से देख रहे हैं या क्या यहाँ पर अंतर है?
यहाँ पे शादी हुई है तो सबसे ज़्यादा दलितों की हुई है सम्मेलन में।
हम्म।
किसी ब्राह्म सिर्फ ब्राह्मण एक था, बाकी सब दलित थे।
अच्छा। हम्म।
और दलितों की दुकानें वहाँ खुली हुई हैं, रोज़गार भी प्राप्त कर रहे हैं।
खुली हुई। हम्म।
तो दलितों के <clears throat> बीच में भी बहुत फेमस हैं, बहुत मानते हैं उनको।
हम्म।
चूँकि बातचीत हुई थी, मैं तिवारी जी आपको बता दूं, एक अवस्थी जी वहाँ दुकान खोले हैं, वो उतनी पढ़ाई नहीं किए हैं, उन्हें उनने बोल दिया बोल दिए कि हरिजनों के यहाँ खाना नहीं खाना चाहिए, तो ये तो अब ये चीज़ें तो हाँ हम्म।
नहीं, पहचानता हूँ पहचानता हूँ। नहीं, गलत बात है, गलत बात है। वो भी एक हिंदू हैं, वो भी हमारे हम लोगों के बीच में बैठते हैं। हम लोग जब स्कूल में साथ में पढ़ते थे तो साथ में बगल में बैठकर खाना खाते थे।
खाते कितनी कितनी अच्छी बात कही है तिवारी जी ने जो।
हम लोग भेदभाव नहीं करते हैं।